आप सभी को झारखंड नोटबुक चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे JSSC की ओर से आई हुई पीजीटी टीचर का जो वैकेंसी है उसके बारे में डिटेल्स में। इसमें हम लोग चार टॉपिक पर बात करेंगे। पहला वैकेंसीज के बारे में, कितनी वैकेंसीज है यानी कि नंबर ऑफ वैकेंसीज। दूसरा कि आपका क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है पीजीटी टीचर के लिए। तीसरा इसका सिलेबस क्या रहने वाली है। और चौथा आप इस एग्जाम को इतने कम टाइम में कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं और एग्जाम कब तक हो सकती है इसके पॉसिबिलिटीज़ को लेकर के। तो let's start this session. Session में कंप्लीट बन रहेगा ताकि आपका हर एक डाउट क्लियर हो जाए। तो पीजीटी जो 2023 में ये जो वैकेंसी आई है, इससे पहले भी 2022 में भी ये वैकेंसी आई थी और जो लोग ये वैकेंसी को 2022 में फिल किए थे तो लोगों को फिर से फिल करने की ज़रूरत है, बट उन लोगों को जो है कोई भी आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। इस एग्जाम फॉर्म को भरने का जो फीस रखी गई है कितना, हंड्रेड रुपीज़। बट अगर आप पहले इस फॉर्म को फिलअप किए हैं यानी कि 2022 के टाइम में आप फिलअप किए हैं तो आपको क्या है कोई फ़ी परीक्षा शुल्क आपको देना नहीं होगा। तो चलिए हम लोग मुद्दे की बात पर आते हैं और बात आते हैं पहला कि इसमें जो नंबर ऑफ पोस्ट है यानी कि रिक्ति जो है दो टाइप्स में है। एक है जिसमें डायरेक्ट RECRUITMENT होगी यानी कि सीधी भर्ती, और दूसरा है आपका जो लोग पहले से एज ए टीजीटी सर्व कर रही है झारखंड सरकार के गवर्नमेंट स्कूल में। तो दोनों के बारे में हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं डायरेक्ट RECRUITMENT, यानी इसमें सबको ही शामिल हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो आपका सब्जेक्ट है वो क्या है, बायोलॉजी का है, और इसमें टोटल नंबर ऑफ सीट कितना है 218, यानी कि लगभग 218 सीट आपका किसमें है, बायोलॉजी में है। तो बायोलॉजी वाले क्लियर हो गया कि नंबर ऑफ सीट कितना रहेगी आपका 218, 218। उसी प्रकार से जो केमिस्ट्री वाले हैं तो केमिस्ट्री का नंबर ऑफ सीट कितना है 227, कितना है केमिस्ट्री के लिए 227 सीट है। अगर हम लोग बात करें भूगोल का यानी कि ज्योग्राफी का, तो ज्योग्राफी का जो नंबर ऑफ सीट है वो 164, कितना है 164 टोटल। बाकी इसका ब्रेकअप को आप जो देख सकते हैं इसका पीडीएफ को डाउनलोड करके डिटेल्स में। हिंदी का लगभग कितना सीट है, हिंदी का जो आपका सीट है वो 163 आपका हिंदी का सीट है, कितना 163 हिंदी लैंग्वेज का टीचर में पीजीटी टीचर। आपका इकोनॉमिक्स में कितना सीट है 167, तो जो सीट है ये एनफ सीट होती है। 182 आपका हिस्ट्री में है, आपका संस्कृत में 169 और आपका फिजिक्स में 251, मैथमेटिक्स में 185, आपका कॉमर्स में 200 और आपका इंग्लिश में 211 सीट यानी कि 211 सीट है। और वैसे शिक्षक के लिए जो कि कार्यरत है यानी कि टीजीटी जो सर्विंग है झारखंड सरकार के स्कूल में, उसके लिए भी सीटें आई हुई है और उसके लिए कितना है, जीव विज्ञान के लिए 73, केमिस्ट्री के लिए 75, भूगोल के लिए 54, हिंदी के लिए 54, इकोनॉमिक्स 55 एंड हिस्ट्री के लिए 61। तो इस प्रकार से आप देख पाएंगे सीट का ब्रेकअप है। अब हम लोग बात करते हैं कि आपका इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रखी गई है, यानी कि इस एग्जाम में अपेयर होने के लिए आपके पास कौन सी डिग्री होनी चाहिए।
तो इसमें जो है ये जो वैकेंसी है आपका पीजीटी लेवल का, यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। तो पीजीटी बनने के लिए जो eligibility criteria according to NCTE यानी कि national council for teacher education, उनके अनुसार क्या है कि आपको जो भी सब्जेक्ट में आप अप्लाई कर रहे हैं, एज फॉर एग्जांपल अगर आप बायो में अप्लाई करना चाहते हैं, यानी कि पीजीटी बायो में, जैसे कि आप यहाँ क्या करना चाहते हैं, पीजीटी बायो में अप्लाई करना चाहते हैं, तो ये जो आपका बायोलॉजी सब्जेक्ट है ये आपका क्या होनी चाहिए, प्लस टू में भी होनी चाहिए, ये आपका नहीं सॉरी प्लस टू में नहीं, ये आपका किस में होनी चाहिए, ये आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में होनी चाहिए। किस में होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन, यानी कि आपका मास्टर डिग्री होनी चाहिए उस कंसर्न सब्जेक्ट में। अगर आपको उस सब्जेक्ट में कंसर्न उस कंसर्न सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री है तो आप एलिजिबल है। पहला पहला ये क्राइटेरिया कि आपका क्या होनी चाहिए, मास्टर डिग्री होनी चाहिए। दूसरा क्राइटेरिया क्या है आपका, दूसरा ये है कि आपके पास बीएड का डिग्री होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, बीएड, यानी कि सबसे पहले कंपलसरी है आपका पोस्ट ग्रेजुएट होना, यानी कि मास्टर डिग्री होना आपके पास। दूसरा कंपलसरी हो गया कि आपके पास बीएड का डिग्री है तो आप एलिजिबल है पीजीटी पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। तो ये क्लियर हो गया। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो क्या होनी चाहिए, ये जो आपका इतना बड़ा भाषण लिखा हुआ है इसका सार यही होता है कि अगर आपके पास उस कंसर्न सब्जेक्ट में पीजी डिग्री है, क्या होनी चाहिए, यानी कि मास्टर डिग्री होनी चाहिए, यानी कि एमए एमएससी मास्टर डिग्री है, और साथ में अगर आपके पास बीएड का डिग्री है तो आप क्या है, एलिजिबल है इस पोस्ट के लिए। किसके लिए, पीजीटी टीचर के लिए। पीजीटी का फुल फॉर्म ही है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। तो ये आपका क्लियर हो गया। दूसरा आपका जो क्लियर है कि आपका जो लोग अभी हाल ही में कंप्लीट किए हैं बीएड या बीएड कंप्लीट होने वाले हैं वो लोग एलिजिबल है कि नहीं, तो अकॉर्डिंग टू this notification वे लोग भी एलिजिबल है। यानी कि जो शिक्षक प्रशिक्षण के वजह से भर्ती, जो शिक्षक प्रशिक्षण पूरा कर लिए है और अभी तक रिजल्ट नहीं हुआ आया है तो वे भी एलिजिबल है, बट उनको जो है रिजल्ट सबमिट करना होगा जब इस शिक्षक नियुक्ति का जो परीक्षाफल प्रकाशन के पूर्व, यानी कि एग्जाम होने के बाद जब तक रिजल्ट आएगा आपका JSSC PGT एग्जाम का, तब तक जो है आपका बीएड का डिग्री या एमएड का डिग्री, सॉरी बीएड का डिग्री आपका कंप्लीट हो जानी चाहिए। तो तब तक अगर आपका बीएड का डिग्री कंप्लीट हो जाती है तो आप इस पोस्ट को फिलअप कर सकते हैं। यानी कि जो अपियरिंग कैंडिडेट है तो अपियरिंग कैंडिडेट भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो ये क्लियर हो गया। तो अपियरिंग वाले भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, अपियरिंग बीएड, यानी कि अगर आप फाइनल सेमेस्टर में है और आपका एग्जाम इसी महीने में होने वाली है, मान लेते हैं मार्च में होने वाली है या अप्रैल में होने वाली है, और आपका जो रिजल्ट जो है JSSC PGT एग्जाम के पहले आपका रिजल्ट आ जाती है तो आप जो होती है एलिजिबल हो जाएंगे। बट अगर उसके बाद आती है तो फिर आपको जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर दिक्कत होगी इसमें। तो ये वाला एक मामला क्लियर हो गया। अब हम लोग बात करेंगे सिलेबस पर।
हाँ, उम्र सीमा वाला बात कर लेते हैं कि आपका एज लिमिट क्या है, एज क्राइटेरिया। पीजीटी वाला एग्जाम में एज लिमिट को लेकर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आएंगे। तो एज लिमिट क्या है आपका, जो न्यूनतम उम्र सीमा है वो 21 वर्ष है। कितना? 21 वर्ष। और ये जो आप काउंट करेंगे उसका जो रेफरेंस डेट रखा गया है कितना, 1 जनवरी 2023, यानी कि आपका जो न्यूनतम मिनिमम एज है उसका जो रेफरेंस डेट है एज का मानने का वो 1 जनवरी 2023 है। क्या है? 1 जनवरी 2023। और आपका मैक्सिमम एज की काउंट कहाँ से होगी? मैक्सिमम एज की काउंट होगी आपका जो डेट आपको माननी है वो 1 अगस्त 2019। तो इन दो डेट को आप ध्यान रखेंगे। मिनिमम के लिए आप 1 जनवरी 2023 को फॉलो करेंगे और मैक्सिमम के लिए आप 1 अगस्त 2019 को फॉलो करेंगे। इसके अलावा जो छूट मिलती है वो क्या क्या है कि जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के है तो 40 इयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हैं, बट उसके बाद आप अगर B C one and B C two से बिलोंग करते हैं तो 42 इयर्स। फिर आप महिला कैटेगरी में आते हैं B C one B C two का तो 43 इयर्स का आपका होगा। और अगर आप एस सी कैटेगरी से आते हैं तो 45 और एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 45 ईयर तक अगर आपका एज है तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट जो है सिलेबस को लेकर के and how to prepare for PGT exam, इसके लिए हम लोग एक अलग वीडियो आपको देंगे, उसमें हम लोग डिटेल्स में सिलेबस और इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। तो इस वीडियो में जो मेन मुद्दा था उस टॉपिक पर हम लोग बात किए कि आपको नंबर ऑफ सीट कितना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और बाकी ये जो आपका दो पार्ट है, आपका सिलेबस वाला पार्ट और आपका हाउ टू प्रिपेयर, ये वाला पार्ट आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो that's all for today, thank you.